तो गाइस ऑफिशियल vlog में बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आज हम bargad के पेड़ के नीचे हैं और आप ये जो देख रहे हैं ना, ये bargad का ये barara है, ये जो जार फूटती है ना bargad की और फिर लटकती है, तो ये, ये पृथ्वी तक में छू जाती है। और आपको दिखा दे, डार से निकलता है, देखिए ये ऐसे डार से निकलता है और नीचे तक बिल्कुल जाता है। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि ये ज़मीन से नीचे से जुड़ करके और फिर इसमें से, अ, पेड़ उत्पन्न हो जाते हैं, ऐसा होता है। अभी ये छोटे हैं, अभी कम से कम पाँच चार या पाँच फीट की दूरी इसमें है, लेकिन हम नहीं कहते हैं कि दो तीन साल में ये काम कंप्लीट कर लेंगे अपना ये, क्योंकि बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं। देख रहे होंगे तो ये अभी हरी हरी एक निकल रही, बढ़ रही हैं। देखिए छोटा अभी मुलायम एक रेशा है और ये बढ़ रहे हैं, देखिए कितनी स्पीड से बढ़ रहे हैं। यहाँ देखिए ये सूखापन है और ये बहुत स्पीड से बढ़ रहे हैं। बहुत जल्दी ये तीन चार साल के अंदर ये पेड़ उत्पन्न कर सकते हैं ज़मीन से लेटेस्ट होकर। गाइस देख रहे हैं आप, ये तालाब है और तालाब से ये जो bargad दिख रहा है ना, तो bargad तालाब किनारे है और डारे जो है पानी में तक घुस, घुस गई हैं। देखिए कितना सुंदर दृश्य है। दोस्तों हम आपको ऐसे ही वीडियो दिखाएंगे। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हम डेली वीडियो लेकर आते हैं और बहुत मेहनत करते हैं। जंगलों की, पहाड़ियों की तरह तरह के सीने अपना बहुत समय नष्ट करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर। हमारे चैनल पर बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। शायद मैं और प्रयास कर रहा हूँ, मेरी टीम भी जुड़ रही है इस काम के लिए। आपको दिखा दें, बहुत अच्छा ये सुंदर झील टाइप लग रहा है, लेकिन ये तालाब है। आज मैं तालाब किनारे हूँ तो वहीं से वीडियो शूट कर रहा हूँ। ये देखिए आपको दिखा रहे हैं कितने नी-, तालाब के किनारे किनारे वृक्ष हैं। और ये देखिए बहुत अच्छा दृश्य है, आपको दिखा रहे हैं, आपको दिख रहा होगा सुंदर दृश्य। हमारे यूट्यूब चैनल पर जुड़ने के लिए बहुत बहुत स्वागत है आपको। जैसा कि दोस्तों मैं सोचता हूँ कितनी अच्छी अच्छी सीनरी आपको दिखाऊं कि लोग मुझे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं भरसक प्रयास करता हूं और तरह तरह की जगहों पे जाता हूं। बहुत मुझे मेहनत करनी पड़ती है और ये वीडियो ऐसे नहीं शूट हो जाते हैं, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत अच्छी अच्छी जगह सीने ले, सीने लेनी पड़ती है। देखिए आपको आज talab ki seen दिखाते हैं। और देखिए वृक्ष कभी-कभी ये डगारे वृक्षों की पानी तक में घुस गई हैं, ऐसा ये तालाब है। और ये पूरा ग्रीन है, हरा पा-, हरा टाइप में पानी है। और देखिए आपको ये वृक्ष की डालों को दिखा दे, ऐसे डाले हैं ये, ये ऐसा सुंदर माहौल है इसका। उधर देख रहे होंगे आप, वो आम के पेड़ भी हैं, सागौन भी है तालाब किनारे। ऐसा दृश्य है, देखिए सुंदर दृश्य है दोस्तों। अगर हमारा ब्लॉग अच्छा लगे मित्रों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें और लाइक ज़रूर करना दोस्तों, क्योंकि अपना बहुत अमूल्य समय हम व्यतीत करके आपको ऐसे दृश्य के दर्शन करवाते हैं।